हेलो दोस्तो आप सब कैसे हैं? उमीद करती हूँ अच्छे होंगे दोस्तो आज हम बात करेंगे पिस्ता के फायदों के बारे में दोस्तो पिस्ता नाम आपने सुना ही होगा, देखा भी होगा और खाया भी होगा दोस्तो पिस्ता एक स्वादिश्ट और पॉश्टिक स्नेक है जो स्वस्त आहार में सामिल करने पर कई तरह के स्वस्त लापरदान कर सकता है पिस्ता खाने से हमारे सरीर को बहुत फायदे मिलते हैं आईए जानते हैं इनके कौन कौन से फायदे हैं नमबर एक पिस्ता कैलसियम और अन्य पोशक तत्तों का एक अच्छा स्रोत है, जो हड्डियों के स्वश्ट के लिए महत्यपूर है, जैसे फासफोरस और मेगनेसियम अपने आहार में पिस्ता को सामिल करने से मजबूत स्वश्ट हड्डियों को बढ़ावा देने में मदद म सकती है नमबर दो फिस्ता विटामिन ई का एक अच्छा सोथ है जो स्वस्त तोचा को बनाये रखने के लिए महत्पूर है विटामिन ई तोचा को अक्सुडेटू तनाव से बचाने में मदद कर सकता है नमबर तीन अक्सर बहुत सारे लोगों को खून में हीमोग्लोबीन की कमी हो जाता है लेकिन आप को यह जान कर हैरानी होगी कि हीमोग्लोबीन के लिए भी फिस्ता काफी मददगार हो सकते हैं हीमोग्लोबीन के कमी आईरन की कमी के कारण होती है वही फिस्ता के सेवन से शरीर में आईरन की सर्यात मात्रा पहुशती है जिससे हीमोग्लोबीन बढ़ सकता है बढ़ते उम्र के साथ ही याद दा सकती भी कमजोर होने का खत्रा बढ़ जाता है आप इसमर सकती को बढ़ाने के लिए फिस्ता का सेवन कर सकते हैं रात को सोने से पहले दूद में मिला का सेवन करना फैदे मंद हो सकता है नमबर पांच शरीर से बढ़ते हुए वजन को हर कोई कम करना चाहता है पिस्ता खाने से कैलोरी की मात्रा को कम किया जा सकता है इसका सेवन करके वजन को बढ़ाने से रोका जा सकता है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूले अगली वीडियो में फिर मलते हैं एक नही जानकारे के साथ तब तक के लिए नमस्कार